Hello friends, welcome to my channel. देखिए Kanha ji k liye pichkari और balti बनाई है मैंने, ये बहुत अच्छी लग रही है देखने में। चलिए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए ये कोल्ड ड्रिंक की बोतल जो आती है, ये छोटी वाली बोतल है, ये ली है मैंने। इसको यहाँ से काट देंगे, ऊपर के हिस्से को काट देंगे मतलब, और ये एक नीचे का काट लेंगे। तो मैं दो बाल्टियाँ बनाऊंगी और इसी एक बोतल से बन जाएगी। देखिए मैंने दो पीस कर लिए हैं, एक ऊपर का काट लिया है, एक नीचे का। और इसके जो काटने के बाद एजेस हुए थे उनको हमने प्रेस गर्म करके थोड़ा प्रेस लगा दिया है तो सही हो गए। अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। या आप कैसे भी कर सकती हैं, या तो इसके ऊपर ऊन लपेट सकती हैं, या ऐसे ग्लिटर शीट लगा सकती हैं, या इस पर पेंट कर सकती हैं, जैसे आपको ठीक लगे। अब देखिए यहाँ पे हमने दो छेद बना लिए और ये तार है, इसको देखिए इस, इस तरीके से होल में से निकाल करके और दूसरी साइड का जो होल है वहाँ पे डाल देंगे और इसमें बीच में इस तरीके से अंटा लगाते हुए जाएंगे। इसको आपस में ऐसे घुमा घुमा के ऐसे एक तार को एक तार दूसरे तार के ऊपर लपेटते हुए जाएंगे। देखिए दूसरी तरफ भी लगा के फिक्स कर दिया है मैंने, इस तरीके से हो गया है। देखिए ये ग्लिटर शीट है, मैं इसको चिपका रही हूँ इसके ऊपर। देखिए इस तरीके से ले करके और ये जो एक्स्ट्रा है इसको काट देंगे। देखिए इस पर ये वाइट कलर का पेपर चिपका हुआ आता है, इसको हटा देंगे तो ये ग्लू रहता है इसके ऊपर, ये अपने आप ही चिपक जाएगी। मैंने केवल डायरेक्ट ऐसे ही चिपका दिया है, इस पर कोई ग्लू नहीं लगाया यहाँ पे, तो ये अपने आप चिपक गई है अच्छे से। यहाँ से जो एक्स्ट्रा है इसको काट देंगे। देखिए इस तरीके से चिपक गई है हमारी ये। अब ये जो तार का बना है पकड़ने के लिए, देखिए ये रेड कलर की लेस लगा के दिखा रही हूँ मैं आपको। ऐसे ही सिर्फ आइडिया है कि जो भी आपको लग रही हो अच्छी, जिस तरीके की भी वैसे ही लगा सकती हैं। मैं ये वाली लेस लगाऊंगी। अब ये येलो कलर का धागा ऊन ली है मैंने, इसके ऊपर ये जो पकड़ने वाला है इसके ऊपर अच्छे से लपेट लेंगे। देखिए हमारा ये हो गया है, मैंने अच्छे से लपेट लिया है इसको। ये फैब्रिक ग्लू से इसके ऊपर एक लेस लगा देंगे, ये वाली लेस इसके ऊपर चिपका लेंगे। अब इसको हम डेकोरेट करेंगे। तो ये जो फैब्रिक ग्लू है इसके किनारे किनारे फैब्रिक ग्लू लगा के यहाँ पे हम लेस लगाएंगे।
इसको यहाँ पे चिपका लेंगे। पूरे पे चिपका लेती हूँ, मैं फिर दिखाती हूँ आपको। देखिए चिपका ली है और ये मैंने यहाँ पे रोज़ लगा दिए हैं। ये मार्केट से इजीली मिल जाते हैं। ये रोज़ लगा दिए, चिपका दिए यहाँ पे। तो अब इसको हम सूखने के लिए रख देंगे एक तरफ और अब बनाएंगे पिचकारी। ये सीरिंज है, इसी से हम पिचकारी बनाएंगे। इसके ऊपर फैब्रिक ग्लू लगा करके और इस ऊन को लपेट लेंगे पहले। देखिए ग्लू लगा लिया है मैंने। पहले हम ये पिंक कलर की ऊन लपेट लेंगे। और ऊन देखिए हमारी हो गई है। अब ये गोटा पट्टी है, इसके ऊपर मैं इस तरीके से ये गोटा पट्टी भी लगा दूंगी। देखिए ऐसे गोटा पट्टी लगा देंगे। देखिए मैंने गोटा पट्टी लगा दी है। और अब ये जो पीछे का हिस्सा है, मतलब जो खींचने वाला, उस पर मैं ये वाइट टेप लगा रही हूँ। अगर आपके पास रेड, येलो, ब्लू इस तरीके के जो टेप आते हैं ना, जिन पे डॉट बनी आती हैं, अगर वो रहेगा तो और भी अच्छी लगेगी। आप उस तरीके का लगा लीजिएगा। मेरे पास था नहीं इसलिए नहीं लगाया। और देखिए ऊपर की तरफ मैं ये ग्लिटर शीट का ही एक टुकड़ा काट के यहाँ पे लगा दूंगी, इसको गोल कर दूंगी। देखिए आगे की तरफ मैंने वो येलो कलर की ऊन लपेटी है और एक स्टोन चेन लगा दी है उसके ऊपर। इसको देख लेते हैं, इसे थोड़ा सा और डेकोरेट कर लेते हैं। जो हमारे रोज़ हैं उनके बीच में ये जो वाइट पर्ल होते हैं, हाफ पर्ल, इनको भी लगा देंगे एक एक। देखिए लगा दिए हैं मैंने। अब इसे अच्छे से सुखा लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay friends, bye bye.